डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस six semester यानी कि बी ए छठे सेमेस्टर के rajniti shastra यानी Political Science के सेकेंड यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र के महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर के बारे में। तो वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे और मैं आपको क्वेश्चन भी बताऊंगा, उसका उत्तर भी बताऊंगा और पीडीएफ भी तैयार वो भी आपको मिलेगी। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे, जानते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आपके परीक्षा के लिए। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि रा-, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अर्थ एवं परिभाषा दीजिए, यानी कि इंटरनेशनल जो पॉलिटिक्स होती है उससे संबंधित क्वेश्चन है, क्योंकि प्रश्न पत्र का नाम ही इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से संबंधित है, तो उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ध्यान से इसका उत्तर समझेंगे। पहला प्रश्न इसी प्रकार आपको देखने को मिलेगा, फिर उत्तर लिखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय जो राजनीति है इसका मतलब या अर्थ समझने के लिए सबसे पहले राजनीति को समझना आवश्यक होता है। राजनीति शब्द का अर्थ, आ, rajniti shastra में, राजनीति शब्द का अर्थ rajniti shastra में अत्यंत व्यापक है। व्यक्ति समाज में एकांगी जीवन व्यतीत नहीं कर सकता है, मतलब कि अकेला या फिर एक पर्टिकुलर इंसान जीवन व्यतीत नहीं कर सकता, उसका जीवन अन्य व्यक्तियों के सहयोग तथा स्वभाव पर निर्भर है। ठीक है, अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए मनुष्य संगठनों का निर्माण करता है, अर्थात समान उद्देश्य, उद्देश्य के लिए समान हितों वाले व्यक्तियों का संगठन उद्देश्यों की पूर्ति का साधन होता है। विभिन्न संगठनों में सहयोग की भावना विद्यमान रहती है, किंतु संगठनों में पारस्परिक प्रतिस्पर्धा, विचारों में विभिन्नता, हितों की विभिन्नता भी हो सकती है। अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए अथवा प्रभाव क्षेत्र बढ़ाने के लिए संगठन शक्ति का आश्रय लेते हैं। इसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक संगठन दूसरे संगठनों पर न किसी तरह नियंत्रण रखकर अपने हितों को निरंतर आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार, अ, स्पष्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रतिस्पर्धा की भावना विद्यमान रहती है। तो कुल मिला के इंटरनेशनल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति जो ये होती है, ये इंसान स्वयं पर निर्भर नहीं होता। एक इंसान दूसरे इंसान पे, अपने रिलेशन में, अपने पड़ोसी पे कहीं ना कहीं डिपेंड होता है और वो एक संगठन का निर्माण करता है। भाई कई लोगों को मिला के एक समाज बनेगा, ठीक है, तो समाज में संगठन भी होंगे, तो उन संगठनों को मिला के इसी तरह धीरे-धीरे, अ, पॉलिटिक्स के क्षेत्र में, अ, एक आगे पांव बढ़ेगा। ठीक है, तब वहाँ पर जाके धीरे-धीरे नेशनल, अ, पॉलिटिक्स होगी, फिर धीरे-धीरे करके इंटरनेशनल पॉलिटिक्स बनेगी। तो यही बताया गया है कि इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रत्येक संगठन जो होते हैं एक दूसरे पर किसी न किसी तरह पर नियंत्रण रखकर अपने हितों को नियंत्रण आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, बहुत सारे संगठन, ठीक है, एक दूसरे को ग्रुप मिला के जोड़कर अपने हित को, अपने जो लक्ष्य है उसको प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ते रहते हैं, प्रयास करते रहते हैं। और इसकी परिभाषा प्रमुख विद्वान जिनका नाम है स्प्राउट ने कहा है कि स्वतंत्र राजनीतिक समुदायों अर्थात राज्यों के अपने अपने उद्देश्यों या हितों की आपसी विरोध में संघर्ष से उत्पन्न उनकी क्रिया प्रतिक्रिया एवं संबंधों का अध्ययन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहलाता है, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न ये भी है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। और दूसरा प्रश्न इसमें है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का अध्ययन क्षेत्र बताइए। तो यानी कि राजनीति जो क्षेत्र है अंतर्राष्ट्रीय, इसके बारे में जानने के लिए कौन-कौन से क्षेत्र में आपको जाना पड़ेगा। तो पहला कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शक्ति का अध्ययन, पावर कैस किस प्रकार का, उसके बारे में अध्ययन करना है। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का अध्ययन है, युद्ध और शांति की गतिविधियों का अध्ययन है, राज्य के आपसी संबंधों का अध्ययन है, अंतर्राष्ट्रीय कानून का अध्ययन है, विदेश नीति का जानकारी लेना जरूरी है, उसका अध्ययन करना, सैनिक जो फोर्स होती है उनका अध्ययन करना, परमाणु शक्ति जो होती है, पावर जो होते हैं, ठीक है, आ, उन सभी का अध्ययन करना। मतलब कि राजनीति क्षेत्र में जो अंतर्राष्ट्रीय होती है, इसमें आपको विभिन्न जो क्षेत्र होते हैं, विभिन्न विभाग होते हैं, इनके बारे में आपको जानकारी लेना और अध्ययन करना जरूरी होता है, तभी आप अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कर सकते हैं और उसमें अपना कदम उठा सकते हैं। तो राजनीति क्षेत्र के बारे में अध्ययन करने के प्रमुख क्षेत्र ये हैं, हालांकि और भी हैं, लेकिन इतना भी लिख देंगे तब भी पूरे नंबर मिलेंगे। अगला खेल सिद्धांत के बारे में लिखिए, क्वेश्चन आ सकता है लेकिन कम उम्मीद है आने की, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला कि विदेश नीति के तत्व बताइए, कुछ विदेश नीति के एलिमेंट्स हैं जान लेते हैं। पहला है कि भौगोलिक स्थिति, दूसरी है जनसंख्या, तीसरी है प्राकृतिक संपदा और चौथी है औद्योगिक क्षमता, पांचवें सैनिक शक्ति, छठवें भाषा धर्म और नस्ल की संस्कृत, सातवां विचारधारा, आठवां नीति निर्माता, ठीक है। और आपका जो अगला है वो विश्व जनमत है, फिर अगला है विश्व संगठन। ये कुछ प्रमुख विदेश नीति के एलिमेंट्स यानी तत्व हैं जिनको ध्यान रखना है। प्रश्न आ गया तो आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। इसी तरह अगला क्वेश्चन है कि आसियान की महत्व बताइए। ये क्वेश्चन कम उम्मीद है आने की, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अगला कि विचारधारा के बारे में बताइए। चलिए विचारधारा के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में विचारधारा का विशेष योगदान है, बहुत बड़ा इसका महत्व है। विचारधारा को यथार्थवादी तत्व माना जाता है। विचारधारा को न केवल आफांत उत्पन्न करने और तत्व को तत्व माना जाता है, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ इसको अशांति उत्पन्न करने के लिए ही नहीं बल्कि इस तत्व माना जाता है इसको, बल्कि ये शांति उत्पन्न करने वाला तत्व भी है। ये अशांति बनाने वाला नहीं है, ये शांति बनाने वाला तत्व है विचारधारा। विचारधारा को विदेश नीति, ठीक है, विचारधारा को विदेश नीति के वास्तविक उद्देश्य छिपाने का आवरण कहा जाता है। पैडल फोर्ड एवं लिंकन के अनुसार विचारधारा जो है पैडल फोर्ड एवं लिंकन ने विचारधारा की परिभाषा दी है। इन्होंने कहा कि विचारधारा आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक मूल्यों तथा लक्ष्यों से संबंधित विचारों का निकाय है, जो इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कार्य की योजना तैयार करती है। ठीक, उसको हम विचारधारा कहते हैं। विचारधारा की प्रमुख तीन प्रकार के हैं। पहला है यथास्थित विचारधारा, दूसरी है साम्राज्यवाद की विचारधारा, तीसरी है स्पष्ट विचारधारा। तो ये प्रमुख विचारधारा है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार के बारे में बताइए। कम उम्मीद है आने की, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण साबित होगा एग्जाम के लिए। गुट निरपेक्षता के बारे में बताइए। तो उत्तर लिखेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया दो गुटों में विभाजित हो गई। एक गुट नेतृत्व संयुक्त राज्य अमेरिका करने लगा तथा दूसरे गुट का नेतृत्व सोवियत संघ के पास गया। इन दोनों गुटों से दूर रहना गुट निरपेक्षता, इन दोनों गुटों से दूर रहना गुट निरपेक्षता कहलाता है, फिर गुट निरपेक्षता कहा गया। भारत को इसका संस्थापक, भारत को इसका संस्थापक माना जाता है। भारत, मिस्र और युगोल, ठीक है, युगो, युगो, युगोस्लाविया ने मिलकर गुट निरपेक्षता आंदोलन चलाया। गुट निरपेक्ष आंदोलन को तटस्थता या असंलग्नता के नाम से भी जाना जाता है। गुट निरपेक्ष देश दोनों गुटों के समान दूरी बनाए रखते हैं। गुट निरपेक्ष आंदोलन के पांच आधार बताए गए हैं। पहला है, स्वतंत्र देश अपनी स्वतंत्र विदेश नीति पर चलता है। दूसरा, सदस्य देश उपनिवेशवाद का विरोध करता है। अगला है कि किसी वह किसी सैनिक गुट का सदस्य, मतलब कि गुट का सदस्य ना हो, किसी बड़ी ताकत के साथ द्वितीय पक्षीय समझौता ना किया हो, ठीक है। और अगला है कि सदस्य देश की सीमा में किसी बड़ी ताकत का कोई सैनिक अड्डा ना हो। ये आपको ध्यान रखने ये पांच प्रमुख गुट निरपेक्ष आंदोलन के आधार हैं, तब आप लोग आंदोलन कर सकते हैं इनको मान के, ठीक है। तो ये प्रमुख जरिए हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन के। निषेधाधिकार क्या है, ये भी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो निषेधा अधिकार से तात्पर्य है किसी विषय पर हो रहे मतदान में विरोध में मत देना, मतलब अपना वोट देना। यह शक्ति सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्यों को ही प्राप्त है। ये अस्थायी सदस्य हैं अमेरिका है, ब्रिटेन है, फ्रांस है, रूस है, चीन है, ठीक है। ये प्रमुख, ठीक है, ये आ, एक तरीके से बोल सकते हैं कि ये अस्थायी सदस्य के नाम पे, मतलब कि को सदस्य का एक दर्जा दिया गया है, बाकी ये देश हैं। सुरक्षा परिषद में महत्वपूर्ण विषयों पर इन पांचों सदस्यों का समर्थन आवश्यक होता है। अब मतदान के दौरान अस्थायी सदस्य द्वारा अनुपस्थित रहना वीटो या निषेधाधिकार नहीं माना जाता है। अमेरिका द्वारा वीटो का प्रयोग किए जाने से भारत के शशि थरूर संयुक्त राष्ट्र महासचिव नहीं हो पाए थे, इसलिए ये कहा गया है ये बात, ठीक है, कि अमेरिका द्वारा वीटो का प्रयोग किए जाने से भारत की शशि थरूर संयुक्त राष्ट्र महासचिव नहीं हो पाए थे, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग हैं, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। पहला अंग है महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, चौथा है न्याय परिषद, पांचवा है सचिवालय, छठवां अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। ये कुछ प्रमुख संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग हैं जिनको ध्यान रखना है, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे जरूर, ठीक है। अगला कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का महत्व बताइए, मतलब कि राजनीति जो अंतर्राष्ट्रीय है इसका अध्ययन किया तो इसका मतलब क्या निकला, इसका महत्व क्या निकला, तो कुछ पॉइंटों के माध्यम से यहाँ पर बताया गया है जिनको ध्यान देंगे। तो उत्तर लिखेंगे, राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियाँ सॉरी विद्यार्थियों एवं सामान्य राजनीति विज्ञान जो सब्जेक्ट है जिन भी स्टूडेंट का एवं सामान्य नागरिक जो आम जनता है के लिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का विशेष महत्व है और इन निम्न कारण देखने को मिलते हैं इसके अध्ययन के, इसके महत्व के। तो पहला, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से राज्यों की विदेश नीति का पता चलता है और दूसरा है इससे राज्यों के राष्ट्रीय हितों का आकलन हो जाता है। प्रत्येक राज्य के राष्ट्रीय हितों में अंतर होने के कारण उनके विदेश नीति में अंतर होता है। अगला कि तकनीकी एवं प्रौद्योगिकी विकास के कारण अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का महत्व बढ़ गया। अगला है कि इससे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का ज्ञान हो जाता है, जैसे नोटो, विश्व बैंक, विश्व व्यापार संगठन, जी सेवन, जी ट्वेंटी, सार्क एवं ब्रिक्स आदि का संगठनों का नॉलेज हो जाता है। और पांचवा जो है वो ये है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन से युद्ध और शांति की गतिविधियों का पता चल जाता है। तो ये कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के महत्व हैं जो कि ध्यान रखना है। ये उसके महत्व के कुछ कारण देखने को मिले वही हैं। काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। इसी तरह इसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। राष्ट्रीय हित क्या है ये भी महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय शक्ति के तत्व कौन-कौन से हैं ये भी महत्वपूर्ण है। आदर्शवादी सिद्धांत, तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ है, इसमें वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। और जिन स्टूडेंट ने सीरीज, क्वेश्चन बैंक या फिर कोई भी स्टडी मटेरियल नहीं खरीदा, वो ऑनलाइन के भरोसे हैं, तो उनके लिए रामबाण वीडियो है, ठीक है। पंचशील सिद्धांत देख लीजिए। पंचशील सिद्धांत बहुत ही बड़ा टॉपिक है, महत्वपूर्ण है। पंचशील सिद्धांत भारतीय विदेश नीति की शांति, प्रियता, मैत्री व सह अस्तित्व की नीति का परिचायक है, जिस पर उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को भारत चीन के मध्य संधि पर हस्ताक्षर हुए थे। पंचशील के ये सिद्धांत निम्नलिखित हैं। पहला है कि एक दूसरे के प्रादेशिक अखंडता का सम्मान, एक दूसरे पर आक्रमण न करना, एक दूसरे के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप समस्या न उत्पन्न करना, पारस्परिक समानता, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व। तो ये कुछ प्रमुख इसके सिद्धांत हैं जिनको ध्यान रखना है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ में बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर इंक्लूडेड हैं। अगर आपको ये चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है, तो दोनों से ज्वाइन हो जाइए। और आप कोशिश करेंगे कि मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप ग्रुप पे, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप पे जब आपको हमारा जैसे ज्वाइन होंगे ना ग्रुप पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर एडमिन का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप हमें पर्सनल मैसेज कर देंगे कि सर हमें six semester political science का सेकेंड पेपर की पीडीएफ दे दीजिए, तो हम आपको तुरंत के सेंड कर देंगे। और बाकी वैसे भी हम आपको डाल देंगे ताकि आपकी हेल्प हो जाए। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।